Hello everyone, a very warm welcome. Guys, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं, जो हमारा टॉपिक जिस पे कि हम डिस्कस करेंगे वो टॉपिक है vaccine और उसके म्यूटेंट्स या वायरस और उसके mutants. To be very honest, vaccine India में दो आपकी चलती है, एक है कोविशील्ड, दूसरी आपकी कोवैक्सीन, एक है आपकी एस आई आई मैन्युफैक्चर्ड एस्ट्राजेनेका और एक है आपकी जो भारत बायोटेक की है। uh, ये जो दोनों दोनों वैक्सीन्स हैं बेसिकली ये एंटीबॉडीज़ जो डेवलप हुई थी आपके जो आपके जो आपके इन्फेक्टेड पेशेंट्स थे उनसे वो निकाली गई है और उनके बेसिस पर उसको vaccine बनाया गया है। और एक आपकी vaccine है मॉडर्ना, जे एन जे या pfizer, जो कि आपकी एम आर एन ए मतलब जो टी सेल्स को यूज़ करके या बी प्लाज्मा को यूज़ करके बनाई गई है। मेरा यहाँ पर इस वीडियो के अंदर आपको बताने का मतलब ये है कि अलग अलग तरह के जो आपके वायरस हैं उनके अलग अलग तरह के इफ़ेक्ट्स हैं और इंडिया में जो सबसे ज़्यादा कौन सा कौन सा म्यूटेंट है उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा और साथ ही साथ उनके इफ़ेक्ट्स क्या क्या हैं उसके बारे में आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले जो मैं आपको बताना चाहता हूँ ये है जो सबसे इंडिया में कॉमन vaccine है वो vaccine है आपकी एस आई आई की जो vaccine है that is Covaxin. अब कोवैक्सीन में जो आपका मतलब जो उसमें बेसिक सोर्स है वो आपका वो एंटीबॉडी है जो कि इन्फेक्टेड पेशेंट्स के सेरम से ली गई है। अब सवाल ये आता है कि सेरम बेसिकली होता क्या है। Serum is the fluid component of blood जिसमें आपका प्लाज्मा या जिसमें आपका एंटीबॉडी मिलता है। उसी एंटीबॉडीज़ को फिर हम प्रोसेस करते हैं, उनका क्लिनिकल ट्रायल करते हैं और फिर उसको ही हम वाइड स्प्रेड यूसेज में आपका लाते हैं। पर सिर्फ ऐसी ही vaccine आपकी नहीं है, vaccine के कई और आपके टाइप्स भी हैं और उन वेरिएंट्स के कई और टाइप्स हैं। तो सबसे पहले मैं आपको ये डिस्कस करूंगा कि वो म्यूटेशंस आपके कौन कौन से हैं जो इंडिया में देखे गए हैं या इंडिया में अलग अलग तरह के आपके कौन से म्यूटेशंस हैं। तो स्क्रीन पर दोस्तों आप देख सकते हो ये आपके सामने दिया हुआ है। आ, सबसे पहला जो म्यूटेशन जो हम डिस्कस करेंगे वो है आपका बी वन थ्री फिफ्टी वन, जो कि सबसे पहला आपका डिटेक्ट किया गया था साउथ अफ्रीका में। और अगर किसी को इस वेरिएशन से आपका वायरस आता है तो उससे जो vaccine की इफेक्टिवनेस है ना उसमें ड्रॉप आता है। मतलब आप vaccine लगा भी लेंगे तो भी आपको उस vaccination का जो इफेक्ट होगा उसमें आपको ड्रॉप आएगा। दूसरा जो वेरिएंट है आपका वायरस का वो है B one dot one one seven जो कि यूके में पाया गया। इस वायरस की जो जो एफिकेसी है बढ़ने की, इस वायरस की जो फ्रीक्वेंसी है स्प्रेड होने की, वो आपकी कंपैरेटिवली 50 टू 70% ज़्यादा है बाकी वेरिएंट से coronavirus के। इसके बाद आता है आपका पी वन जो कि आपका वायरस देखा गया ब्राज़ील में। ये एक और वेरिएंट है जो कि इम्यून रिस्पॉन्स इवेडिंग वायरस है, मतलब कि जो भी vaccine आप लगाओगे उससे बच के निकलने में ये शातिर है। मतलब जो भी vaccination आप लगाते हो, this vaccine can evade that particular vaccination. तो वो पी वन है जो कि ब्राजील का वेरिएंट है। उसके बाद आता है आपका बी वन सिक्स वन सेवन और B one four two seven. B one six one seven जो है वो जो कि इंडिया में आपका देखा गया है और इसे ही हम डबल म्यूटेशन वायरस या ट्रिपल म्यूटेंट वायरस या फिफ्टीन म्यूटेंट वायरस कह रहे हैं, जो कि महाराष्ट्र में देखा गया है। और इसके क्लिनिकल इफेक्ट, बड़ा ही ये सोचने वाली बात है, इसके जो क्लिनिकल इफेक्ट्स हैं वो अभी भी आपके दोस्तों जो हैं वो अननोन हैं, हमें नहीं पता है कि इसका क्या इफेक्ट हो सकता है। और एक और आपका वेरिएंट है बी वन फोर टू सेवन जो कि कैलिफोर्निया यूएस में देखा गया है, जिसमें जो ट्रांसमिसिबिलिटी है उसमें ट्वेंटी परसेंट का इंक्रीज आपका दोस्तों जो है वो यहाँ पर देखा गया है। अब स्क्रीन पर दोस्तों मैं आपको दिखाना ये चाहता हूँ कि इंडिया में वो कौन कौन से वेरिएंट्स हैं जो सबसे ज़्यादा हैं। तो इनमें टेन पॉइंट नाइन परसेंट वो वेरिएंट जो है वो आपका यूके वेरिएंट है, फोर पॉइंट एट परसेंट आपका इंडियन वेरिएंट है और साउथ अफ्रीकन वेरिएंट आपका जो है वो पॉइंट सेवन परसेंट का है। तो ये एक परसेंटेज स्प्रेड है इंडिया में इन सारे वेरिएंट्स का। और भी वेरिएंट्स है पर मुख्य तौर पर यही वेरिएंट्स आपके सामने जो हैं वो यहाँ पर दोस्तों आपको दिखाए गए हैं। अब यहाँ पर दो चीज़ें और, vaccination से होगा क्या? vaccination से दो चीज़ें होंगी। vaccination से पहली चीज़ ये होगी कि डिजीज़ को अगर वो प्रिवेंट ना कर पाए तो डिजीज़ का जो इफेक्ट है उसे वो कम करेगा। इसको समझने के लिए आपको एक वर्ड को समझना पड़ेगा and that word is efficacy. Efficacy means the hit rate, कितने तेजी से वो हिट करेगा। देखो बात समझो क्या होता है, जैसे कि होता क्या है कि मान लेते हैं गली में एक कुत्ता, गली का एक डॉग आपका आया। अब जनरली होता क्या है कि जब उस गली में और उस गली के जो कुत्ते थे उन्होंने उसको घेर लिया और जब उसको घेरा तो घेर के उसको मारा। वही लॉजिक पर आपका vaccination भी काम करता है कि vaccination कोशिश करता है कि अलग अलग लेवल्स पर वो एंटीबॉडीज़ के ज़रिए, टी सेल्स के ज़रिए, प्लाज्मा के ज़रिए वो उस वायरस को घेर ले। अगर वो एक से बच जाए तो दूसरे से वो निपट जाए और अगर दूसरे से बच जाए तो तीसरे से वो आपका दोस्तों निपट जाए। ये vaccination का पर्पस होता है। क्योंकि दुनिया में दो तरह की वैक्सीन्स हैं, एक vaccine जो कि आपकी बेस्ड है on the on the T cells, on the mRNA variant, और एक जो इंडिया में चल रही है जो कि आपका सेरम पर बेस्ड है, जो कि जो हमारा फ्लूइड पार्ट है ब्लड का उससे वो सैंपल निकाल रही है। तो ये दो अलग अलग आपके वैक्सीन्स हैं। अभी के लिए ये क्लियर नहीं है कि कौन सी vaccine ज़्यादा इफेक्टिव है in terms of real sense, पर आगे चलकर ऐसा हो सकता है कि आपके दोनों ही वायरसेस, दोनों ही वैक्सीन्स को हमें लगाना पड़े, because her vaccine के या हर इन दो टाइप वैक्सीन्स के आपके अलग अलग पर्पस हैं। मॉडर्ना vaccine का अलग एक उसका सोर्स भी है, अलग उसका इफेक्टिवनेस भी है, और भारत भारत बायोटेक का या कोवैक्सीन का आपका अलग सोर्स है।
आखिरी में जो चीज़ मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, प्लीज़ इसको, इस चीज़ को प्रमोट करिएगा अपने फ्रेंड्स में, अपने, अपने फैमिलीज में। और वो चीज़ आपके सामने ये है, मैं आपको यहाँ पर जूम कर देता हूँ। देखिए लिखा हुआ है, to sum up, to sum up all vaccines may not work equally well against all variants in preventing COVID-19, but if they can keep people alive, they have met a primary objective. देखो यहाँ पर क्लियर कट लिखा हुआ है, इट्स कैटेगोरिकली रिटन हियर कि भाई आपकी जो वैक्सीन्स हैं भले वो आपको डिजीज होने से शायद ना बचा पाए, पर अगर वो डेथ से हमें बचा देती हैं, हमें मरने से बचा देती हैं, तो उनका जो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है वो तो प्रूव हो जाएगा। तो इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूँ, आप वेरिएंट्स को समझें, उनको समझ के दिमाग में रखें और इस चीज़ को समझें कि जो वैक्सीन्स अप्रूव हुई हैं इंडिया में वो जेन्युइन है, उन वैक्सीनेशंस को लगाना सही है, उनको लगाएं। और कोशिश ये की जा रही है कि कम से कम डेथ जो एक अल्टीमेट आपका लॉस है वो पॉसिबल आपका दोस्तों ना हो पाए। ठीक है, एक तो ये। दूसरा मुद्दा जो मैं आपको आज, आज बताने आया हूँ वो मुद्दा काफ़ी रेलिवेंट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, और वो मुद्दा यहाँ पर आपके सामने दोस्तों दिया हुआ है, है वो ये है, जो कि एक सवाल बार बार आता है एंड दिस क्वेश्चन बार बार आता है आपका। This question is, is India prepared to vaccinate all adults from May? ये एक इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट है मिंट की, जो कि आपके सामने दी हुई है। इस रिपोर्ट में जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ वो दिखाना चाहता हूँ। सबसे पहले ये स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, जब पॉपुलेशन आपकी 45 से ऊपर एलिजिबल थी तो 300 मिलियन लोग थे जो एलिजिबल थे आपके vaccination के लिए। अब क्योंकि अडल्ट पॉपुलेशन भी ऐड हुई है तो अब आपके 940 मिलियन लोग जो हैं वो एलिजिबल हैं vaccination के लिए। अंतर देखिएगा, अंतर क्या है, पहले 300 मिलियन लोग एलिजिबल थे आपके अबव the age of 45, और अब आपके 940 मिलियन लोग जो हैं ये एलिजिबल हैं। तो सबसे पहला चैलेंज जो गवर्नमेंट को आएगा वो ये आएगा कि जो एक एक्सपोनेंशियल इंक्रीज है एलिजिबल vaccination कैंडिडेट्स का, उनको vaccination कैसे लगाएगी। अब सवाल ये आता है कि vaccination प्रोग्राम आपका क्या, कितना जल्दी कंप्लीट होगा। तो उसको समझने के लिए आप ये देखिए यहाँ पर कि जो पर मंथ vaccination आपका प्रोड्यूस हो रहा है बाय एस आई आई कोविशील्ड, वो आपका है 60-70 मिलियन डोजेस पर मंथ, जो कि आपका जून जुलाई आते आते 100 मिलियन डोज पे होगा। भारत बायोटेक का पर मंथ प्रोड्यूस हो रहा है 10 मिलियन, जो कि आपका जुलाई तक 60-70 मिलियन होगा।
यहाँ पर इसको अगर मैंने मैथ्स लगाया तो मैंने ये देखा कि at least it will be five to six months, कम से कम पाँच से छः महीने आपके लग जाएंगे फॉर मिनिमम, बता रहा हूं मैं, और वो भी तब जब जाइडस कैडिला और आपका डॉक्टर रेड्डीज और आपका मॉडर्ना, जे एन जे, जब इन सबको अप्रूवल मिल जाए और एटलीस्ट वो सिक्सटी सेवेंटी मिलियन डोजेस बनाना हर महीने स्टार्ट करें। ये मैं एटलीस्ट की बात कर रहा हूं, बात समझ रहे हैं आप? It is at least. और एक चीज और समझिएगा यहाँ पर, ये देखो मैं किसी पार्टी को या सपोर्ट या अगेंस्ट नहीं कर रहा, यहाँ पर रिपोर्ट में साफ साफ लिखा हुआ है कि अगर क्वेश्चन पूछा जाए is India prepare to expand vaccination coverage, क्या इंडिया अपने कवरेज को एक्सपैंड कर सकता है, तो देखो यहाँ पर लिखा हुआ है even with the current criteria of vaccinating only high priority groups and a ban on exports of jabs, India faces a shortage across states. The crunch has also taken a political turn as many states, many opposition states have said उन्हें vaccines कम मिली हैं, जो कि again that is something to something to be discussed about. और इसके अलावा जो एक और फैक्टर प्रॉब्लम करेगा वो करेगा the increase in the prices. आप स्क्रीन पे देख सकते हैं एस आई आई का प्राइस जो पहले आपका डेढ़ सौ रुपये का था वो अब चार सौ रुपये डोज पर मिलेगा सेंटर को और स्टेट्स को, और प्राइवेट हॉस्पिटल्स को मिलेगा छः सौ रुपये में। सिमिलरली भारत बायोटेक का जो vaccine है वो आपका मिलेगा डेढ़ सौ में सेंटर को और स्टेट्स को छः सौ में, और प्राइवेट हॉस्पिटल्स को आपका बारह सौ में मिलेगा। तो यहाँ पर पहली चीज़ जो यहाँ पर क्लियरली साबित हो रही है कि टाइम लगेगा सर vaccination को होने में भी, it will take at least six months minimum अगर सब कुछ सही रहा तो कि vaccine सबको लग जाए। हाँ, इसका मतलब ये भी है कि we have to pay a lot many extra for our vaccination. जो हमारे हमारे दादी ने, दादा ने, पापा ने पे किया होगा उससे हमें दो से तीन गुना एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा, which is something again जिस पर हम डिस्कस कर सकते हैं। कई लोग वेल ऑफ हैं वो पे कर सकते हैं, पर दुनिया इंडिया का बहुत बड़ी जनसंख्या है जो शायद इसे ढंग से पे ना कर पाए। इसके अलावा जो मेरा अब यहाँ पर आपके सामने है, देखिए लिखा हुआ है कि जो डेडलाइंस हैं हमारी, जो हमारी डेडलाइंस हैं वो आपकी काफ़ी एम्बिशियस हैं। अगर हो जाए it's very good, पर ये आप मान के चलो कि जब तक vaccination कैंपेन ख़त्म नहीं होता है तब तक ये जो pandemic है it is for real, ये दुनिया भर में है, हमारे देश में है और ये रहेगा कम से कम छः महीने तक। मैं ये नहीं कह रहा कि इसका इफेक्ट रहेगा इतना वाइड स्प्रेड, पर आपको होने के चांसेस ये छः महीने तक रहेंगे until the time you have been given both the doses. उन डोजेस के होने के बावजूद भी इसकी गारंटी नहीं है कि आपको वायरस नहीं होगा, आपको हो सकता है, पर हाँ उस vaccination को लगाने के बाद जो चांसेस हैं मोर्टेलिटी के, डेथ के, नंबर वन वो कम हो सकता है, number one, and number two आपको बच सकते हो आप कई उसके डिस्टर्बिंग फैक्टर्स से।
तो मेरा आप सबसे रिक्वेस्ट है, आज शाम को चार बजे आपका vaccination रजिस्ट्रेशन है वो स्टार्ट हो रहा है कोविन पोर्टल पे। कोविन पोर्टल पे जाएं, वहाँ पर vaccination को रजिस्टर करें and start and and as soon as possible vaccination लगवा लें। There is no doubt whatsoever कि vaccination will not help, it will help, ठीक है। बट इसका मतलब ये नहीं है कि vaccine लगाने के बाद आप छुट्टे सांड हो जाओ और आप रोड पे जाके डांस करो, ऐसा मतलब नहीं है। इन चीज़ों पर प्लीज़ आप लोग ज़रा एक बार फोकस करो, ठीक है। ऐसे ही मैं वीडियोस को आपके लिए लाता रहूँगा। मेरा पेशा है करंट अफेयर्स पढ़ाना, तो मैं ये पढ़ता रहता हूँ और मैं जो भी मुझे इन्फॉर्मेशन मिलेगी पेपर्स के माध्यम से वो मैं आपको देता रहूँगा। So thank you so much guys for coming. कल आपसे फिर मिलेंगे इसी एक वीडियो के साथ, ऐसे एक, एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए दोस्तों आपका तहे दिल से शुक्रिया। Thank you so much and see you soon. Bye bye.